दोस्तों, कैसे हो आप लोग? क्योंकि कुछ दिनों से मैं वीडियो आप लोग के साथ शेयर नहीं कर पा रही हूँ। इसके फ्रेंड्स ना दो रीजन से, एक तो मेरे कुछ हेल्थ इश्यूज चल रहे थे। हेल्थ इश्यूज मतलब कि मुझे बहुत ज़्यादा हेडेक हो रहे थे, मैं मोबाइल स्क्रीन देख ही नहीं पा रही थी। मेरे एक आंख से ना बहुत ज़्यादा आंसू आ रहे थे जब मैं मोबाइल स्क्रीन पे देखूँ। फिर मैंने आई टेस्ट कराया है, ज़्यादा नंबर नहीं है लेकिन स्क्रीन पे देखने से ना सरदर्द होता है, इसीलिए मैं फिर स्पेट्स लेके आई। और दूसरा एक रीजन है कि अभी बच्चों का बोर्ड एग्जाम चल रहा है, मेरा बेटा टेंथ में है तो उसे भी थोड़ा समय देना पड़ रहा है, इसलिए मैंने सोचा क्यों ना कुछ टाइम के लिए ब्रेक लिया जाए और ये सब सॉर्ट आउट किया जाए। और इस बीच में ना मुझे केक का ऑर्डर मिला था जो कि बहुत ही ईजी डिजाइन है लेकिन देखने में बहुत ही सुंदर है। तो मैंने उस ऑर्डर को कंप्लीट किया था, उसका वीडियो भी बनाया था, लेकिन हेडेक हो रहा था तो मैं उसकी एडिटिंग नहीं कर पा रही थी। तो आज मैं आप सबके लिए ना ये वीडियो शेयर कर रही हूँ, तो इस वीडियो को पूरा आप जरूर देखिएगा क्योंकि हमेशा मेरे चैनल पर आपको ऐसी रेसिपीज मिलती है जहाँ पर easy baking, easy cake decoration idea मैं शेयर करती हूँ। बहुत सारे टिप्स मेरे वीडियो के बीच में मैं देती हूँ, अगर आप वीडियो को स्किप करके देखेंगे तो वो टिप्स सारे आप मिस कर जाएंगे। और हाँ दोस्तों, अगर आपको मेरी रेसिपीज पसंद आती है, मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा इस वीडियो को। और हाँ, कमेंट में अपना फीडबैक देना तो बिल्कुल भी मत भूलिएगा क्योंकि आप सबकी फीडबैक मेरे लिए बहुत ही मैटर करती है। और चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए ऐसे ही अच्छी अच्छी नई नई वीडियोस को देखने के लिए। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की हमारी ये मजेदार सी रेसिपी।
तो चलिए सबसे पहले हम बनाते हैं केक बेस। तो आज की जो केक है ना, इसकी फ्लेवर है रेड वेलवेट। तो आज मैं यूज़ कर रही हूँ I am का रेड वेलवेट केक प्रीमिक्स। ये एगलेस है और छोटी पैकेट्स में भी अवेलेबल है। अगर आपको इसे परचेज़ करना हो, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है। स्क्रैच से इस रेड वेलवेट केक को बनाना चाहते हैं तो मैंने ऑलरेडी रेसिपी शेयर की हुई है। आधा किलो के केक के लिए एक कप मैंने red velvet cake premix use किया है। इसमें एक बड़ा चम्मच रिफाइंड ऑयल डाला है। पानी रूम टेम्परेचर में ही है, नॉर्मल पानी है। थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालते हुए हमें इसे मिक्स करना है। ध्यान रहे बैटर बहुत ज़्यादा पतला ना हो, बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी ना हो। आप थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालिए और ऐसे बैटर को चेक करिए। लग रहा है कि ये थोड़ा गाढ़ा है, थोड़ा सा एक आध चम्मच और पानी डालिए, मिक्स करिए। और बैटर में कोई लम्स ना हो, इस चीज़ का खास ध्यान रखें। अब बैटर रेडी हो जाए तब इसे ट्रांसफ़र करना है हमें एक केक टिन में। केक टिन को ग्रीस कर सकते हैं या फिर बटर पेपर लगा सकते हैं। आप लोग कमेंट कर रहे थे कि हमारे पास बटर पेपर नहीं है, तो मैं आज देखिए केक टिन को थोड़ी सी मैदा और थोड़ी सी ऑयल दोनों को मिक्स करके लेके स्प्रेड कर दिया है। कोई बटर पेपर भी यूज़ नहीं कर रही हूँ। बस बैटर को केक टिन में ट्रांसफ़र करके हमें इसे बेक करना है। अगर आपके पास अवन है तो अवन को पहले 200 डिग्री सेल्सियस पे टोस्ट मोड पे, यानी कि दोनों रॉड को ऑन करके 10 मिनट के लिए प्रीहीट कर ले।
और फिर 180 डिग्री सेल्सियस पे 30 टू 35 मिनट्स के लिए बेक मोड पे केक को आप बेक कर सकते हैं। केक टिन को टैप टैप ज़रूर करें, इससे एयर बबल्स निकल जाएगी तो केक के ऊपर के सरफेस पे क्रैक नहीं आएगी। मैं आज तवे पे बेक कर रही हूँ तो तवा गर्म हो चुका है, तवे के ऊपर एक वायर रैक है, उसके ऊपर केक टिन को रखना है, भगोने से ढक कर लो फ्लेम पे इस केक को मैं 40 मिनट्स के लिए बेक होने के लिए रख रही हूँ। गैस की फ्लेम थोड़ी ऊपर नीचे हो सकती है सबकी, तो ध्यान रहे आपकी गैस की फ्लेम अगर बहुत ही ज़्यादा लो हो जाता है लो फ्लेम पे, तो लो और मीडियम के बीच में भी आप फ्लेम को रख सकते हैं। केक आप जब चेक करेंगे टूथपिक ऐसे क्लीन आनी चाहिए। बस केक बेक होके तैयार है। और इस तरफ मैंने क्रीम भी रेडी कर लिया है। एक कप मैंने नॉन डेयरी व्हिपिंग क्रीम को विप किया है। मैं हमेशा ट्रॉपोलाइट की प्रीमियम वाली व्हिपिंग क्रीम यूज़ करती हूँ, तो विप कर लिया। एक बड़ा चम्मच मैंने उसमें कंडेंस्ड मिल्क, दो बड़े चम्मच डिलेक्टा का क्रीम चीज़ डाला है फेंट करके। क्रीम चीज़ अगर आपको घर पे रेडी करनी हो तो आपके पास अगर मलाई पनीर है तो उसे ग्राइंड करके रेडी कर सकते हैं। पहले भी मैंने मेरे रेड वेलवेट केक के वीडियोस में क्रीम चीज़ घर पे बनाने का तरीका, क्रीम चीज़ वाली जो क्रीम होती है उसे रेडी कैसे करते हैं, सब कुछ शेयर किया। तो आज की वीडियो में ज़्यादा डिटेल में नहीं बता रही हूँ, पहले के वीडियोस को आप चेक कर सकते हैं। अब यहाँ पे केक भी ठंडा हो चुका था, मैंने इसे अनमोल्ड किया और इस केक को मैं तीन लेयर्स में कट कर रही हूँ। जिन्हें भी केक की लेयर्स कट करने में दिक्कत आती है, हमेशा आप थ्रेड का यूज़ करें, इससे केक की लेयर्स परफेक्टली कट होते हैं। पहले चाकू से आप निशान लगा लें और फिर थ्रेड के मदद से इस तरीके से लेयर्स आप कट कर सकते हैं। इससे बहुत ही अच्छी लेयर्स निकल के आती है, चाहे आप जितना पतला लेयर्स कट करो। तीन लेयर मैंने केक की निकाल दी, केक की बेस बोर्ड लिया है मैंने, थोड़ी सी क्रीम लगा लिया, इसके ऊपर केक की टॉप लेयर रखा। जो केक की ऊपर वाली लेयर होती है ना, उसे हमें नीचे उल्टा करके रखनी होती है। अब एक चौथाई कप पानी में एक बड़ा चम्मच मैंने कंडेंस्ड मिल्क डालकर मिक्स करके लिया है। आप इस तरीके से जब केक की सोकिंग करते हो ना, केक की टेस्ट ना बहुत अच्छी आती है सच में। अब मैंने क्रीम की एक लेयर भी लगा दी, दूसरी लेयर हमारी केक की आ गई, इसे भी हम अच्छे से मॉइस्ट करेंगे। मॉइस्ट आप अच्छे से करें जब आप रेड वेलवेट केक बनाते हो या फिर ऐसी केक जिसमें मिल्क की टेस्ट आती है, उसमें आप मिल्क से सोक करें या फिर कंडेंस्ड मिल्क मिक्स करके सोक करें, इससे टेस्ट बढ़ जाती है। अब आती है सेकेंड लेयर की क्रीम, मैंने इसे भी अप्लाई कर लिया और साथ ही साथ मैं क्लीन भी साइड को करती जा रही हूँ, इससे मेसी नहीं होती है ज़्यादा। और फिर देखिए थर्ड लेयर, इसे भी हम सोक करेंगे। ये केक की जो सबसे निचली लेयर होती है ना, उसे हम उल्टा करके ऊपर रखते हैं टॉप पे। और बस केक की क्रम कोटिंग करें। क्रम कोटिंग के बाद ना 10 से 15 मिनट के लिए केक को फ्रिज में रख दे। जैसे कि अभी गर्मी का सीज़न भी आ गया है, केक थोड़ा सा ठंडा भी हो जाएगा, सेट हो जाएगा। देन आप फाइनल आइसिंग करेंगे, बहुत ही अच्छी सी आइसिंग हो पाएगी। तो क्रीम की एक लेयर इवनली लगाने के बाद ना हम स्क्रैपर की मदद से और पैलेट नाइफ की मदद से स्मूथनिंग करेंगे। ध्यान रहे कहीं पे उबड़ खबड़ ना हो, कहीं पे बबल्स ना रह जाए, तो अच्छे से स्मूथनिंग कर ले।
और फिर बाकी का डिज़ाइन हम कंटिन्यू करेंगे। तो मैंने साइड्स को ना ज़्यादा स्मूथनिंग नहीं करी है और क्यों नहीं करी है वो डिज़ाइन बनने के बाद आपको समझ में आएगा। बीच में मैं एक हार्ट ड्रॉ कर रही हूँ और ये जो केक की डिज़ाइन है ना, ये Customer ने चूज़ किया हुआ डिज़ाइन है, उनको ऐसा डिज़ाइन चाहिए था, तो बस मैं उसी को फॉलो कर रही हूँ। तो यहाँ पे हार्ट मैंने ड्रॉ कर दिया। मैंने यहाँ पे ना केक की जो टॉप लेयर होती है ना, सबसे ऊपर वाली लेयर, थोड़ा सा काट के ना मैंने उसे ग्राइंड किया हुआ है। तो ये क्रम है, रेड वेलवेट केक का क्रम है, ठीक है। और उसी को हम ऊपर ऐसे स्प्रेड करेंगे तो ये बहुत ही सुंदर एक रेड हार्ट रेडी हो जाएगा, वेलवेटी जैसी। ये देखिए ऐसे, अगर आप हाथ से नहीं करना चाहते तो ऐसे टूथपिक से कर सकते हैं। ये देखिए ऐसे। और ये केक में ना बहुत ज़्यादा कोई तामझाम नहीं है, बहुत ही सिंपल और बहुत ही सुंदर डिज़ाइन है। आप बताना आपको ये डिज़ाइन कैसी लगी। और हाँ दोस्तों, वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करना और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ भी शेयर ज़रूर से कर देना। अब दोस्तों आप देख रहे हैं मैं कुछ गोल्डन सी चीज़ लगा रही हूँ, इसे गोल्डन फ्लेक्स कहते हैं। और केक की जो साइड्स को मैंने थोड़ा हाइटेड में रखा था ना, इसीलिए रखा था ताकि मैं ये गोल्डन फ्लेक्स लगाऊँ तो एक बॉर्डर क्रिएट हो। और ये गोल्डन फ्लेक्स कहाँ पे मिलेगा? बेकिंग के रॉ मटेरियल मिलने वाली शॉप्स में आपको मिल जाएगी। दोस्तों ये जब आप लगा रहे हो, ध्यान रहे कि फ़ैन चालू ना हो, ये बहुत ही हल्के होते हैं, उड़ जाएंगे। आपको छोटा-छोटा तोड़ करके टूथपिक में लेकर के ऐसे लगानी होती है। और इससे पहले केक को आप थोड़ा सा ठंडा कर ले फिर लगाए। ये इसीलिए मैं बता रही हूँ, अगर आप बिगनर हो, आपको थोड़ा सा इसको लगाते हुए टाइम लग सकता है, तो आपका केक ठंडा होगा तो आप इजीली काम कर पाएंगे। बस हमारा केक रेडी हो गया है, बस हमें अभी मैसेज लिखना है। और जिन Customer का ये केक का ऑर्डर है उनकी बेटी का नाम है शगुन, और अपने बेटी के बर्थडे के लिए उन्होंने ये केक का ऑर्डर दिया था, तो उन्होंने कहा था लव you शगुन लिख देना, तो मैंने यहाँ पे लव you शगुन लिखा है। तो I know कि हैंड राइटिंग इतनी अच्छी नहीं आई है, मैं भी कोशिश कर रही हूँ अच्छे से लिखूँ। केक में आप जितना लिखते हो प्रैक्टिस होती है उतना अच्छा आ पाता है, आगे हम भी बहुत अच्छे से लिखेंगे। और हाँ दोस्तों, आप सबकी प्यार और सपोर्ट की वजह से हमारी YouTube फैमिली 2 लाख की हो गई है। तो हम अभी 2 लाख की बहुत ही बड़ी फैमिली है और उम्मीद करते हैं ये फैमिली और भी ज़्यादा आगे और बड़ा हो। तो आप सबकी प्यार ऐसे ही बनाए रखें। Thank you so much. और ये जो केक है 582 का, अ, था वेट इसका, मैं थोड़ा सा ज़्यादा ही देती हूँ। और देखिए Customer ने ये फ़ोटो भेजा था, आप बताना मैं से, अ, सिमिलर और सेम बना पाई हूँ कि नहीं। आज के लिए इतना ही, bye bye and take care, thanks for watching.